इंसानियत में बुलंदियों को छूजाएं, अपने समाज को आदर्श हम बनाएं जी हाँ, परम पूजे गुरु संत गुर्मीत रामरहीम सिंग्जी इंसा लोगों को पढ़ाई लिखाई के लिए हर संभव सुविधाएं मुहया करा रहे हैं चाहे कोई भी गाउं हो या कस्वा, बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रेरित किया जा रहा है ताकि हमारे देश का एक भी बच्चा पढ़ाई से मरहूम न रह सके बलकि उच्च से उच्च शिक्षा प्राप्त कर सके इसी पर पेश है हमारा आज का एक खास कारेकरम देड़े का सिक्षण सस्थान हम्रे रू ये कहे धान चर्नों में रहे यही दूआ मांगते हैं जिह हम नेक बनते हैं जिह हम रभ दर्शन कर पाएं जिह हम दुनिया भी वहर की विदबाते जाएं देना ताक तू दाता आवल हम आएं कन दया हम बे देना शक्ती तू ये आगे बढ़ते हैं जाएं गदम यही दूआ मांगते हैं जिह हम नेक बनते हैं जिह हम हमी दिन दुखी ओलिये कुछ कर हम पाएं आसु पहुंच के उनके खुशी ने पाएं सब किसे बाग करें खुद गर्जर ना करें एस गर दोजी नजरे करम यही दूआ मांगते हैं जिह हम नेक बनते हैं जिह हम शासत नाम जी तेरा सच्चा नाम जी चुबा पे रहे गाता हमरे हर दम यही दूआ मांगते हैं जिह हम नेक बनते हैं जिह हम देरे का सिक्षण संस्थान देरा सच्चा सौधाई कैसी संस्था है जो मानता भलाई के कारियों में हमेशा आगे रहती है समाज को सभ्य समाज बनाने की कोशिश कर रही है इस संस्था का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है समाज में फैली बुराईयों और कुरीतियों को खत्म करना और इकादर्श समाज का निर्मान करना और ऐसा तभी संभव है जब हमारे देश का एक-एक नागरिक सिक्षित होगा सिक्षा के शेत्र में भी गुरु जी का ये योगदान अभूत पूर्व है देरा सच्चा सौधा के मौजूदा गतिनशीन परम पूर्जे सत्गुर्मित राम रहिम सिंग्जे इंसान भक्त जनों के साथ ही आम लोग भी गुरु जी के इन नेक कामों में आगे आकर मदद कर रहे हैं गुरु जी ने समाज को सुधारने के लिए तमाम तरह के काम करने का प्यूड़ा उठाया आज के तार में जहां पढ़ा लिखा होना बेहत जरूरी है हर जगह हर काम में पढ़ाई जरूरी होती है गुरु जी ने पढ़ाई के इसी महत्तयों को लोगों अख पहुँचाया और लोगों को शुक्षा के प्रतिजागरुख बनाया इसके साथ ही गुरुजी लोगों को बढ़ाई लिखाई के लिए हर संभव सुविधाय मोहया करा रहे हैं और अपने आप में हिस्टोरिकल इसलिए कहूंगा क्योंकि नया है कॉलेज और इतने समय कम समय में इस कॉलेज ने बुलिंदिया चुई हैं जो शायद सो साल पुराना कॉलेज भी ना सू सके और इतने कॉर्स हैं जो यहां चल रहे हैं और गुरुजी की दया मेर से ही चल रह किया जा रहा है ताकि हमारे देश में कोई भी बच्चा चाहे वो कितना भी गरीब लाचार क्यों न हो उसे अच्छी सिक्षा मिल सके वो पढ़ाई से महरूम ना रह सके अमिर बच्चों की तरह अब गरीब और बे सहारा बच्चे भी पढ़ लिख कर अपना और देश का न रही है यही वज़य है कि कल तक जो बच्चे घर की चार दिवारी के अंदर चूले चोखट के साथ अपनी जिन्दगी बिदार है थे वो आज बाहर निकल कर पढ़ाई लिखाई कर दुन्यादारी की समझ ले रहे हैं और ये सब कुछ हुआ परम गुरु गुरु संत गुर संत गुर्मीत रामरहीम सिंग जी इंसा के पहल से पढ़ लिख कर कुछ बनने के सपने देख सकेंगे उनका बचपन उनकी मासूमियत अज्यानता के अंधकार में धुमिल नहीं होगी गुरु जी की इस पहल से गाउं के लोगों में बेहद उत्सा है गुरु जी ने शुक्षा के प्रति जो जागरुकता का अभियान चलाया है उसे दिन बादिन सफलता मिल रही है लोग गुरु जी का शुक्रिया अदा करते नहीं ठकते उन्होंने पढ़ाई के जरिये उनके भविश्य को सवारने का जिम्मा उठाया गुरु जी के इन स्कूलों में ना सिर्फ बच्चो को पढ़ाया लिखाय जाता है बलकि उन्हें और कई तरह के ज्यान की बाते भी सिखाय जाती है साथ ही बच्चो को अच्छे संसकार भी दिये जाते है गुरु जी के द्वारा खोले गए सभी स्कुलों में न सिर्फ पढ़ाई की बलकि खेल कूद की भी अच्छी विवस्था की गई है जहां बच्चों की प्रतिभा को निखारा जाता है साथ ही उनका नैतिक विकास भी किया जाता है सबसे पहले उठकर सुबह उनका कैसे डूल बनाया हुगा है सुबह चार बजे उठकर उनोंने सबसे पहले प्राखना करनी है बगवान से उसके बाद वो मेडिटेशन करते हैं सीमन करते हैं बगवान का नाम लेते हैं कि हे मालिक हमारे से सारा दिन कोई बुरा काम ना हो, उसके बाद जब स्कूल में आते हैं, यहां पर भी जो परेर हुती है, अरदास होती है, उसके बाद वहां भी बच्चों का सबसे पहले, कलास में जो जीरो पेर लगता है, उसमें वो मेडिटेशन करते हैं, जो स्पोर्ट में हमारे पास लगबग काफी गेमें है जैसी क्रिकेट है के लिए इंटरनेशनल स्टेडियम है और हाक्टी है और फुट बाल अपने वाली वाल एत्लेटिक्स हैंडबॉल हैंडबॉल की बात आई अभी बच्चा हमारा इंटरनेशनल प्रीडर में खेल के आ है हर गेम में बच्चे श्राइब बन चुकने हैं यह सब गुरू जी की मेर से है गुरू जी के विकासकारे का सिलसिला बस यहीं तक नहीं है बलकि इस विगास की धारा को दूर दराज के ग्रामिन शित्रों तक भी ले जाय जा रहा है नतीजितन फरवरी 2007 में मध्य परदेश के सिहोर जिले के बुधनी कस्पे में गल्स स्कूल बनाया गया शिक्षा के शित्र में पिछड़े इस जगह पर ये स्कूल शैश्रिक गतिविधियों की नई इबारत लिख रहा है मध्य परदेश के साथ ही राजस्थान के गाउं श्री गुरुसर मोडिया में सन 2004 को कन्या विद्याले और वर्ष 2009 में कन्या महा विद्याले स्थापित किये गए आपको बता दें कि श्री गुरु सर मोडिया पुज्य गुरुजी संत गुर्मित रामरहिम सिंग जी इंसा का जनमस्थल भी है यही वज़ा है कि इस जगह से गुरु जी को खासा लगाव है सबसे पहले शासतनाम जी गुर्ल स्कूल का इंसेप्शन हुआ जो कि पुराना डेरा में है आपने शायद देखा हो इसके बाद यहाँ बॉइस स्कूल और गॉर्ल स्कूल और आप बॉइस कॉलेज देख रहे हैं इसके इलावा और हर तरह की एजुकेशन को समर्पित यहाँ पर कॉलेज अफ एजुकेशन है जो सिक्षन जो तीचे से उनको प्रिद्यूस कर रहा है और शासतनाम जी इंसेट्टिवर्ट और टेक्नोलजी और मेनेजिबेंट है जो वहाँ पर MBA और MCA का कोर्स करवाई जाया है स्रिगूर्ट सर्मोडिया वहाँ पर भी एजुकेशन इंसेट्टिवर्ट की भरमार कहूँगा तो गलत नहीं होगा सबसे पहले Girls School वहाँ पर खुला शासतनामजी Girls School उसके बाद Girls College खुला अब वहाँ पर शासतनामजी Boys School की भी स्तापना हो चुकी है इसके इलावा मद्धरपरदेश बुधनी में भी एक शासतनामजी Girls School है और अब रिसेंटली जह वो एक स्कूल खुला है वो तारा नगर में खुला है इसके इलावा हर तरह की फेसिलिटीज है जो सीबेसी से बढ़ना चाहिए वो सीबेसी से बढ़ सकता है गुरुजी और उनकी संस्था ने गरीब और लाचार बच्चों को समाज की मुख्य धारा से जोडने के लिए निशुलक शिक्षा की बेवस्था की है जिसके लिए गुरुजी ने सन 2009 में शाह सतनाम प्राइमरी स्कूल की स्थापना की ये स्कूल सीबी एस्जी से मानेता प्राप्ट है जहां गरीब बच्चों को फ्री में पढ़ाया दिखाया जाता है वर्तमान में इस स्कूल में एलकेजी से लेकर पाचवी कख्षा तक शिक्षा दी जाती है यहां पढ़ रहे हर बच्चे को कौबी किताब से लेकर पढ़ाई के लिए जरूरी सभी चीजे संस्थान के जरिये ही फ्री में मोहया कराई जाती है इसके साथ ही घर से स्कूल तक ले जाने के लिए भी स्कूल बस की सुभिधा दी जाती है यह परम पूजे गुरू संत गुर्मीत राम रहीम सिंग्जी इंसा के अथक प्रयासों का ही नतीजा है कि आज इन सिक्षन संस्थानों से लगभग बचास हजार चात्र चात्राएं सिक्षा ग्रहन कर रहे ही और अपने सपनों को एक नई उड़ान दे रहे हैं बताएंगे आपको लेकिन एक छोट इस ब्रेक के बात कर दो